नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel the Monk Backpacker पर। और आज का वीडियो कुछ खास होने वाला है, क्योंकि आज मैं एक ऐसी चिड़िया की तलाश में जा रहा हूँ जिसको हमारे यहाँ लोग सोन चिड़िया बोलते थे, जो एक माइग्रेटेड बर्ड होती है और इसको अंग्रेजी में बोलते हैं कार्मोरेंट बोलते हैं शायद। ये सर्दियों में आती है, तालाबों में पाई जाती है, बट हमारे यहाँ से कुछ सालों से ये आना बंद हो चुकी है, क्योंकि अब तालाब भी नहीं रहे उतने और मौसम भी थोड़ा उस हिसाब से नहीं होता है जिस हिसाब से पहले होता था। एनवायरनमेंटल भी इफेक्ट है। तो मैं सोच रहा हूँ मेरे घर के पास से थोड़ी दूर पर मेरा एक खेत है, वहाँ पर एक तालाब है, वहाँ पर वो पहले चिड़िया बहुत आती थी, पर अभी मुझे नहीं पता वहाँ पर आती हैं नहीं आती हैं। तो मैं उसी तालाब में जाकर आपको बताऊँगा और दिखाऊँगा वो चिड़िया कैसी होती हैं। और इसका सबसे एक ताज़ा उदाहरण ये है कि आपको जो मेरे पीछे तालाब दिखाई दे रहा है, ये सब तालाब हुआ करता था किसी ज़माने में, बट अभी नहीं है, क्योंकि जब मैं छोटा था तो यहाँ पर बहुत सारा पानी हुआ करता था। तो ये तालाब ख़त्म हो चुका धीरे धीरे और अभी है कोहरा का मौसम, ये कोहरा दिखाई दे रहा है और बहुत है आज सर्दी, तो इस वजह से मुझे काफ़ी एक्साइटमेंट भी हो रही है और ठंड भी लग रही है। तो मैं जा रहा हूँ अपने खेतों की तरफ और तालाब में पता करने कि वहाँ पर चिड़िया है या नहीं है। अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो ये थोड़ी दुख की बात है और सोचने की बात है, क्योंकि हम ही एक सबसे बड़ी कारण है, इंसान ही एक ऐसा है जीव जो जीव जंतु पक्षी इन सब के विलुप्त होने का यही एक कारण है, सिर्फ इंसान और दूसरा कोई नहीं। तो दोस्तों, कोहरा इतना ज़्यादा है कि मुझे सामने का कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। ये देखो, मेरे चारों तरफ कोहरा ही कोहरा है, देखिए। और मैं पहुंच गया हूं अभी अपने खेत के पास, जिसमें खड़े हैं गेहूं। ये देखिए, ये सामने मेरा खेत है और ये देखिए, ये जो दिखाई दे रहा है ये मेरा खेत है ये। और मैं चल रहा हूँ अभी खेत की मेड़ पर और सामने है तालाब। ये सरसों का खेत, इसके आगे एक और सरसों का खेत, उसके बाद है तालाब, जहाँ पर हमारी उम्मीद लगी हुई है कि मुझे वो सोन चिड़िया दिख जाए। और ये दिखाई पड़ रहे हैं ये पगमार्क आपको, ये नील गाय के हैं। ये जो पगमार्क दिखाई दे रहे हैं ये नील गाय के पगमार्क हैं। उफ, उससे भीग गया मैं। और पानी भरा हुआ, अच्छा खेतों में पानी लगाया गया फसलों में, तो कीचड़ हो रखा है।
सो मैं फाइनली पहुंचने वाला हूँ तालाब के पास। तो ये छोटी-छोटी मेड़े हैं जिनको मैं पार करके जा रहा हूँ वहाँ पर। दोस्तों मैं आ गया हूँ उसी तालाब के पास। तो देखते हैं मुझे वो चिड़िया मिलती है या नहीं मिलती है, सोन चिड़िया। और मेरे पीछे आपको दिखाई पड़ रहा है ये तालाब। तो ये वही तालाब है जो मेरे खेत के पास है। तो देखिए अब हम जा रहे हैं उसी चिड़िया की तलाश में, शायद वो मिल जाए मुझे। तो चलिए मेरे साथ साथ और खोजते हैं चिड़िया को। दोस्तों ये कोई ताज़ा शिकार है, शायद किसी ने यहाँ पर शिकार किया है। वैसे यहाँ पर शेर वगैरह तो नहीं है, कोई जंगली बिल्ली रही होगी, उसने किसी छोटे जानवर का शिकार किया है। ये जो दिखाई दे रहा है ये ताज़ा मांस है, इसकी पूंछ है या खाल है मुझे नहीं पता। और हो सकता है यहाँ पर कुत्तों ने शिकार किया हो, क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ जंगली गाय, जंगली नहीं जो पालतू गाय है लोग छोड़ देते हैं, उनके छोटे-छोटे बछड़े होते हैं उनको भी छोड़ देते हैं। हो सकता है जंगली कुत्तों ने या उनका शिकार किया हो। तो ये है तालाब और अभी जा रहे हैं हम उसी चिड़िया की तलाश में। दोस्तों वो सामने उस पेड़ पर किंगफिशर बैठा हुआ है, जो अभी थोड़ी देर पहले इस पेड़ पर था और यहाँ से उड़ के गया। जैसे ही मैं पास आया वो वहाँ पर चला गया। इसको यहाँ गांव में किलकिला बोलते हैं, किलकिला। ये पानी वाली कोई चिड़िया है, इसका नाम मुझे नहीं पता। ये देखो, और ये छोटी सी चिड़िया वो देखो वहाँ पर बैठी है। शायद ये मुझे बुलबुल लग रही है, नहीं नहीं गौरैया टाइप की कुछ है, लेकिन मुझे, क्योंकि मुझे इतनी पक्षियों के बारे में नॉलेज नहीं है, तो आप खुद पहचान सकते हैं। देखिए ये कौन सी है, देखिए अगर आपको नाम पता हो इस चिड़िया का तो बताना ज़रूर। उड़ गई। और वहाँ पर जो बैठी है चिड़िया, इसका भी नाम मुझे नहीं पता। ये ज़्यादातर मेरे यहाँ तालाबों में पाई जाती है।
इसको हम बचपन में डुबकैलिया बोलते थे। डुबकैलिया मतलब जो डूब जाती थी, ये पानी में गोते खाती है। शायद ये स्नैक बर्ड हो या कुछ भी हो, लेकिन मुझे नहीं पता, ये पानी में गोते खा जाती है और बहुत दूर तक निकलती है ये। जैसे यहाँ पर गोते, गोता खाया तो निकलेगी काफ़ी दूर जाके। तो ये देखो, यही एक्सपीरियंस होता है जंगल का। तो कुछ लेके गई है। मुझे लग रहा है उस तरफ, तालाब के उस तरफ मुझे वो चिड़िया दिखाई दे रही है। हो सकता है वहाँ पर हमको मिल जाए। और अभी हम चल रहे हैं धीरे धीरे, बिल्कुल आवाज़ ना करते हुए। इसमें सर्दियों का मौसम है तो सांप तो निकलेगा नहीं, मुझे पूरा विश्वास है। दोस्तों मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको दिखाने की, बट कोहरा है और मेरे पास जूम लेंस कैमरा नहीं है, तो इस वजह से मैं आपको क्लियर नहीं दिखा पा रहा हूँ। आपको टिटहरी दिखाते हैं, यहाँ बहुत सारी टिटहरियाँ हैं, लेकिन वो पक्षी नहीं है जिसको सोनचिड़िया बोलते थे। सोनचिड़िया है शायद, है है है। ये देखिए, ये ये आपको दिखाई दे रहा है, ये एक चार पांच जोड़े ही हैं केवल यहाँ पर। देखिए ये जो गए सिर्फ चार पांच जोड़े, यही सोनचिड़िया है। देखिए कितने हैं, इनको हम, मैं उंगली से गिन सकता हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह है, बारह है, बारह, बारह का मतलब है छः जोड़े। और ये जो आपको दिखाई दे रही है ये टिटहरी है जो खेतों में अंडे देती है। ये देखो, ये टिटहरी है जो उड़ गई। मैं तालाब के इस तरफ आया तो वो लोग तालाब के उस तरफ चले गए। अब जैसे ही मैं उस तरफ जाऊंगा वो सारे के सारे पक्षी इस तरफ आ जाएंगे। तो ये एक प्रॉब्लम है और कोहरे की वजह से मैं क्लियर नहीं दिखा पा रहा हूँ। ये देखो टिटहरी है, वो दो टिटहरी थी यहाँ पर, उड़ के चली गई वो देखो उस साइड, क्योंकि ये नहीं चाहती है कोई मनुष्य इनको डिस्टर्ब करे। लेकिन हम अपनी आदत से बाज नहीं आते और वैसे मैं भी डिस्टर्ब ही कर रहा हूँ एक तरह से, लेकिन जो लोग डेवलपमेंट करते हैं, इनका प्राकृतिक वातावरण इनका उजाड़ कर, इनका रहने का, ये तालाबों को पाट कर, तो ये सबसे बड़ा डिस्टर्बेंस है। हम तो डिस्टर्ब कर रहे हैं, उनको नुकसान तो नहीं पहुंचा रहे हैं, ये उनके अस्तित्व पर ही खतरा है।
अगर हम कोई डेवलपमेंट कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट ला रहे हैं, इस तालाब को ख़त्म करके यहाँ पर कोई बड़ी सी बिल्डिंग बना दी जाए, यहाँ पर इसको कुछ भी मान सकते हैं, कुछ भी ऐसा डेवलप जिस, जिससे प्रकृति को नुकसान हो, तो ये इनके अस्तित्व पर ही खतरा हो जाता है। दोस्तों, जैसा मैंने सोचा था कि सोन चिड़िया मुझे दिखाई पड़ेंगी, वो दिखाई पड़ी, मैंने आपको भी दिखाया, बट इतने क्लोज नहीं देख पाया, उस बात का थोड़ा दुख है। लेकिन खुशी इस बात की है कि वो ज़्यादा नहीं तो दस बारह ही अभी आती हैं इस तालाब में। जो मेरे गांव के पास वाले तालाब हैं उनमें तो अब नहीं आती बिल्कुल भी। इनके लिए बर्ड सेंचुरियाँ बनाई गई हैं इस तरह के माइग्रेटेड पक्षियों के लिए। बट जो फील हम बर्ड सेंचुरी में करने जाते हैं, वहाँ पर किराया देकर, वो फील हम अपने आसपास भी कर सकते थे, अभी भी कर सकते हैं कुछ हद तक, क्योंकि इस तरह के जो तालाब होते हैं और इस तरह के का जो नेचर वातावरण होता था या है, वहाँ पर हम आज भी देख सकते हैं, सारस को देख सकते हैं। लेकिन अब एक ख़ास बात यह है कि सर्दियों के दिनों में सारस मेरे यहाँ बहुत आते थे, बहुत सारे जोड़े आते थे, कम से कम सौ पचास तो देखे जा सकते थे एक बार में। लेकिन अब सारस दिखाई नहीं देते, अब ना वो आते हैं ना दिखाई देते हैं। अगर हमें अब सारस देखना जान, देखने जाना पड़े तो मैं किसी बर्ड सेंचुरी में जाऊंगा, क्योंकि आज तीन साल हो गए मुझे एक भी सारस नहीं दिखाई दिया। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या बन रही है। अगर मुझे सारस अब देखना है तो मैं किसी बर्ड सेंचुरी में जाकर बाकायदा उसकी फ़ीस देकर तब देख पाऊंगा। हो अब वहाँ भी बमुश्किल से ही कम आते हैं सारस, एक दो जोड़ा मिल जाएगा। वैसे यहाँ पर पचासों जोड़े होते थे सारस के, पचासों। आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ, आज से दस साल पहले जब मैं काफ़ी छोटा था, यहाँ पर ये ऊसर था उस साइड, तो वहाँ पर तालाब भी हुआ करते थे। अब ऊसर तो रहा नहीं, खेत बन गए। तो साइकिल चलाने जब मैं आता था, साइकिल सीखने आता था, तो पचासों सारस होते थे, पचासों। तो ये एक प्रॉब्लम बनती जा रही है, और बनती जा नहीं रही, ये प्रॉब्लम हम ही बना रहे हैं, हम जैसे इंसान बना रहे हैं, क्योंकि हम उनका नेचुरल हैबिटेट ख़त्म कर रहे हैं। ये देखिए, इस तालाब को ही देख लीजिए, यहाँ पर बहुत सारी झाड़ियाँ थी, लेकिन अभी क्या है, ये ग्राम विकास में कुछ आया हुआ है तालाब, तो इसको रिबिल्ड किया जा रहा है। ये देखो, जैसा आपको दिखाई दे रहा है, इसको हाल ही फिलहाल के दिनों में इसको दोबारा देखिए, इसके हाल ही फिलहाल दिनों में इसको रिबिल्ड किया जा रहा है। हो सकता है इसको बिल्ड कर दें, तो ये पक्षी जो दस बारह दिखाई दे रहे थे ये भी आना बंद कर देंगे। और मुझे नहीं लगता आज इस साल बारह आए, हो सकता है अगली बार बिल्कुल भी ना आए। तो यही है।
आपको पता है जहाँ पर मैं अभी टहल रहा हूँ ये छोटे बच्चों का ग्रेवयार्ड होता है। अब यहाँ पर नहीं लाए जाते हैं, जैसे कोई न्यूबॉर्न बेबी यहाँ पर एक्सपायर हो गया या ख़त्म हो गया, या दो तीन चार साल तक का अगर कोई बच्चा यहाँ पर एक्सपायर हो जाता था तो इसको यहीं पर दफना दिया जाता था। अब कम लाते हैं लोग, लेकिन लाते हैं फिर भी इक्का दुक्का ले आते हैं। तो ये तालाब बोला जाता था, लेकिन इसको अगर रिबिल्ड कर दिया गया तो ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी और पक्षियों का, जानवरों का ये नेचुरल हैबिटेट वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। क्योंकि ये जो मेरे चारों तरफ देख रहे हो ये किसी ज़माने में प्रॉपर जंगल हुआ करता था। यहाँ पर बहुत झाड़ियाँ हुआ करती थीं। आज से दस बारह साल पहले तक का मुझे याद है, क्योंकि मैं बाबा के साथ आता था तो ये सब घुमाते थे मुझे। लेकिन अब यहाँ पर खेत हैं, फसलें बन गई हैं, तो ये भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा मुझे लग रहा है कुछ ही दिनों में, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि झाड़ियाँ कट के खेत बन रहे हैं, जंगल कट के खेत बन रहे हैं। जिस हिसाब से हम तरक्की कर रहे हैं उस हिसाब से अन्य जीव सफ़र कर रहे हैं। दोस्तों मुझे अभी-अभी स्नैक बर्ड दिखी, जो वो देखो पेड़ पर बैठी हुई है, नीचे तालाब है, ऊपर स्नैक बर्ड, वो देखो। इसकी गर्दन लंबी होती है और जब ये पानी में चली जाती है अपना शरीर पूरा डुबा लेती है। इसको सांप चिड़िया बोलते हैं। ये देखो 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 देखो। तो जब ये गर्दन निकालती है तो लगता है कि पानी में कोई सांप तैर रहा है, तो इस वजह से इसको स्नैक बर्ड बोलते हैं। अभी इस पर बैठी थी और उड़ के पानी में चली गई, क्योंकि मैं जो उसके क्लोज आ रहा था। ये सारे पक्षी जो सोन चिड़िया थी वो अभी सब सारे के सारे ज़मीन पर थे, और जैसे ही मैं पास जाने लगा ये वापस पानी में जाने लगे। वो देखो अभी आपको एक दो दिखाई दे रहे होंगे वो सामने, और जितना मैं पास जाता हूँ उतने उतने ज़्यादा ये पानी में चले जा रहे हैं। देखिए मैंने क्या कहा था, मैं उस तरफ जाऊँगा तो ये इस तरफ आ जाएंगे, और जब मैं इस तरफ आऊँगा तो ये उस तरफ चले जाएंगे। ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा, देखो देखो सारे के सारे पानी में कूद गए। क्योंकि मेरे पास जूम लेंस कैमरा नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ प्रॉपर, अगर होता तो मैं आपको ज़रूर दिखाता। फिर भी देखिए और कोहरा है, इस वजह से और साफ नहीं आ रहे। आपको ये झाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं, ये अपने यहाँ पर जंगल होने का अवशेष है। ये यहाँ पर बता रहे हैं चिल्ला चिल्ला के कि यहाँ पर कभी मेरा परिवार हुआ करता था, अब तुम इंसानों ने मुझे ख़त्म कर दिया। ये देखो, तुम इंसान मुझे खा गए, मेरे परिवार को भी खा गए, अब मैं ही बचा हूँ, तुम मुझे भी खा जाओगे। बता रहा हूँ ना, 10 से 12 साल पहले जब मैं यहाँ आता था तो यहाँ बहुत सारी होती थी और मैं उनमें जंगल बेरी होती थी, झरबेरी जिसे बोलते थे, उनसे बेर निकालता था और बहुत सारी पन्नी में करके घर ले जाता था। तो ये सारे एडवेंचर मैंने करे हुए हैं बचपन में। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, ये थोड़ा क्लोजअप है सोन चिड़िया का, और मैं भी आपको और दिखा रहा हूँ, देखिए। और उस पक्षी का नाम बताइए, वो ऊपर है, वो देखिए, उसका नाम अगर आपको किसी को पता हो तो ज़रूर बताइएगा। ये बहुत शर्मीला पक्षी होता है और इसका नाम मुझे नहीं पता, ये मेरे यहाँ पाया जाता है बहुत ज़्यादा, ज़्यादातर पानियों में ही रहता है, पानी में ही रहता है। ये देखिए सोन चिड़िया, ये ये देखिए, ये चढ़ने जा रही है, देखो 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 देखो, ये सोन चिड़िया। देखिए। और ये सफ़ेद सफ़ेद दिखाई दे रही हैं, सफ़ेद गले वाली, ये सारी टिटहरियाँ हैं। ये देखो उड़ गई टिटहरी। दोस्तों मैंने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर बताया था कि यहाँ पर एक मांस का टुकड़ा पड़ा हुआ था किसी बछड़े का, वो कोई जानवर इतनी देर में ही उठा के ले गए, चला गया। दोस्तों सर्दी बहुत ज़्यादा है और मुझे लग रहा है मुझे अब घर चलना चाहिए। ये जो पेड़ आपको दिखाई दे रहा है ये एक तरह की जंगली झाड़ी है जिसको बोलते थे हम सबोरा, जिसको गांव में सबोरा बोला जाता है। ये देखो, ये कांटेदार होते हैं और ये जंगली झाड़ी है। और ये पास में खड़ा है ढाक, आपने कहावत सुनी होगी, ढाक के तीन पात, तो वही ढाक है। और इसके फूल से बनाया जाता है सिंदूर। अभी नहीं, जब बसंत आएगा तब इस पे बहुत लाल लाल फूल खिलते हैं जिससे बनाया जाता है सिंदूर। और इसका फूल छोटे बच्चों की दवाई में भी काम आता है। ये जो ज़मीन चारों तरफ आपको दिखाई पड़ रही है, ये भी आने वाले दिनों में मनुष्य की विकास की सभ्यता की भेंट चढ़ेगी, क्योंकि यहाँ पर 300 बीघे में बनने वाला है एक बहुत बड़ा सोलर एनर्जी जनरेट करने वाला पावर हाउस, जो दो जिलों के लिए बिजली प्रोवाइड कराएगा, फर्रुखाबाद और मैनपुरी। तो ये जो आपको चारों तरफ दिखाई दे रहा है, ये आने वाले सालों में हो सकता है इसी साल ना दिखाई दे, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। मुझे अभी अभी सामने पेंटेड स्टॉक बर्ड के दो जोड़े दिखाई दिए। हो सकता है उनमें एक जोड़ा हो और दो बच्चे हों। ये सबसे बड़े उड़ने वाले पक्षी होते हैं। इनका वजन अप्रोक्स होता है दो से ढाई किलो। ये देखिए, इनको हम गांव में बड़चौचा बोलते हैं। मैं उनके क्लोजली जाने की कोशिश करता हूँ, मुझे नहीं लगता कि मैं ज़्यादा पास जाऊँगा तो ये उड़ जाएंगे। ये देखो, ये आवाज़ भी कर रहे हैं, देखो देखो देखो, उड़ गए उड़ गए उड़ गए उड़ गए। देखिए, ये पेंटेड स्टॉक बर्ड्स थी और जिनको हम गांव में यूजली बोलते थे बड़जोचा। जब मैं वीडियो नहीं बनाता था तब एक रात मैं आया था सियार की तलाश में, क्योंकि मैं जब रात में सोता था बचपन में, बचपन में क्या अभी भी, तो मुझे सियार की आवाज़ बहुत ज़्यादा सुनाई देती थी, हुआ हुआ की आवाज़। तो मैं उसकी तलाश में एक बार आया था, तब मैं वीडियो नहीं बनाता था। ये बात है लगभग चार पाँच साल पुरानी। तो लेकिन मैं रात में आया, टॉर्च लेके आया था, अकेला था नहीं, एक दोस्त और था मेरे साथ, वो अभी अपने घर पे है, तो वो मेरे साथ था। हम दोनों उस टॉर्च को लगा लगा के सियार को खोज रहे थे। जहाँ से आवाज़ आती थी मैं वहाँ चला जाता था। तो रात में, और यही सर्दियों का मौसम था, तो बिल्कुल कपकपी वाली ठंड थी और हम सियार ढूंढ रहे थे। कितना अजीब माहौल था। <laughs> अगर कोई मुझे उस समय देखता तो बिल्कुल ही पागल बोलता। तो ये पागलों वाली बात ही थी, हरकतें ही थी पागल वाली। आ, क्योंकि <laughs> सियार ढूंढना ये कोई बच्चों का खेल नहीं है भाई। सियार बहुत ही शर्मीला होता है और बहुत ही चालाक होता है। जैसे ही कोई भी आहट दिखाई देती है वो छुप जाता था। तो हम भटकते रहे लगभग दो घंटे, लेकिन हमें सियार नहीं मिला। अगर आप चाहते हैं कि मैं सियार खोजते हुए वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, जैसा मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि मैं एक सीरीज़ शुरू करूंगा जो होगी ट्राइब्स के ऊपर। उनके विलेज में जाकर, वहाँ पर रुककर, उनके कल्चर को सीखकर, उनके कल्चर को जानकर, उनके कल्चर को रिकॉर्ड करके रिकॉर्ड करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये एक तरह की बहुत ही अच्छी सीरीज आएगी और जिसके लिए मुझे चाहिए होगा आप लोगों का सपोर्ट। और सपोर्ट के लिए आप मुझे जितना ज़्यादा सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए। अगर आपको आउटडोर एक्टिविटीज़ पसंद है, आपको एडवेंचर पसंद है, ट्राइब्स के बारे में जानना पसंद है, रूरल इंडिया के बारे में जानना पसंद है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो भी आपका दोस्त इस तरह का हैबिट रखता हो, रूरल इंडिया के बारे में क्यूरियस हो, उसके बारे में जानना चाहता हो, तो उसको भी सजेस्ट करिए, क्योंकि इस पर बहुत ही अच्छे अच्छे ट्राइबल विलेज के वीडियो आने वाले हैं। तो मिलते हैं।